नमस्कार आज हम शुरू करने जा रहे हैं हिंदी पैड़ागोजी की PYQ ग्लास जिसमें आपकी हिंदी पैड़ागोजी के क्विक रिजन हो जाएगी वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को जाद जाद शेयर कीजिएगा लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में आप भी अपने आंसर देते रहेगा शुरू करते हैं कोचन नंबर फस्ट से भाशा कोशल के संबंध में नीमन में से कोन सा कथन सही नहीं है? ओप्शन A है भाशा कोशल एक करम में ही अर्जित किये जाते हैं ओप्शन B है भाशा कोशल एक दूस संबंदित बी बाöपन से हैं बाषा कोशल remplम करूंडे पाल यहीं करते हैं हजित। पृषाक और यॲाक है हैं निसी करते हैं दूसरतब करूंदित आहिए यह यह अपकर सलसे कंद बाषा कोशल कुंसा आहिए शाए हैं शार हैं आट और techniques इसमें कौन-कौन सा आपका लर्निंग, स्पीकिंग, ये आपका इदर ने हो जाएगा, राइटिंग, लिस्निंग, स्पीकिंग, राइटिंग, और एक आप हो जाएगा रीडिंग, ये चार आपके भाषा कोशल है, बच्चों के भाषा परियोग में होने वाली तुरूटियों के संबंद में कौन सा कथन उचित नहीं है, उप्शन A है तुरूटियों का अर्थ नहीं है, शिक्षिक में कमी, उप्शन B है तुरूटियों सीखने की प्रक्रिया का एक पड़ाव है, उप्शन B है तुरूटिय का अर्थ है भाशा अज्यानता कों सा कथन उचित नहीं है ये पूछा है कि जो तुरूटिया है उसका अर्थ ये निया कि शिख्षक की जो टीचिंग है उसमें कमी है और सीखने की प्रक्रिया का एक पड़ाव भी है और तुरूटिया बच्चों के क्या है मदद का मार्खद कहानी की मुख्या पात्र का नाम बताईए TOP C क्योंगे बच्चों से पूछाएगा कि जो कहानी सुनाएगा उसमें मुख्या कattform eviden अजू प्रमरी लेवल का बच्चा तो कैसे बताएगा अपको निकाल कर फिर पूचा है कि उसमें से एक पात्र का नाम बताईए, मुख्या पात्र का, लेकिन आगलन की दिश्टी से पूचा है, बच्चा बता भी देगा उसको, फिर पूचा है कि हामिद ने उसमें से क्या करिदा, कौशनिंग पूट कर दी, तो इससे बैटर क्या होगा आपका, कि आप जित की जाती है, अनुकरणिय होती है, बिल्कुल भी नहीं होती, ऑप्शन ए इसका राइट अंसर हो जाएगा, कि भाषा क्या होती है बच्चों में, भाषा सीखने की ख्षमता, जनमजात होती है, यह आपका किस ने कहा, जो मस्की जी ने कहा, आपका यह, कि जो बच्चे भाषा शीखने हैं वो उनमें क्या होती है जरमजात होती है भाषा शीखने की ख्षमता नेक्स कोश्चन है बच्चों के भाषा शीखने में सरवाधिक महत्पून है option A है सुन्दर लिखना option B है मानकवरतनी option C है सुद उचारन option D है बाथचीत करना तो भाषा शीखने में सरवसे महत्पून क्या होगा बाथचीत करना जितने ज़्यादा वो बाथचीत करेंगे वो उससे उतना ज़्यादा ही सीखेंगे next question है प्रात्मिक सतर पर भाषा सिखाने का क्या अर्थ है option A है अलंकारिक भाषा का प्रियोग, option B है वर्ण माला सिखाना, option C है भाषा का प्रभावी प्रियोग, option D है साहित्य की रचना इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option C की भाषा का प्रभावी प्रियोग next question है बच्चे सामाजिक अंदक्रिया से भाषा सीखते हैं, यह है विचार किसका है, option A है पैवलो, option B है वाइगोट्सकी, option C है जीन प्याजे, option D है स्किनर, यहाँ पर आएगा आपका स्किनर क, तो सामाजिक की बात हुई है, तो सामाजिक से कौन रिलेट करते हैं आपके वाइगोट्सकी, तो B इसका राइट अंसर हो जाएगा, जो स्किनर है आपके उन्होंने कहा है कि बच्चे अनुकरण से सीखते हैं, अनुकरण आपका इमिटेशन से, यह आपका स्किनर ने कहा है, नेक्स कोश्चन है, प्रात्मिक स्तर के बच्चों में भाशा विकास की दरिश्टी से सरवादिक महत्पून है, आप्शन A है पत्रिका, आप्शन B है पठ्थे पुस्तक, आप्शन C है समाचार पत्र, आप्शन D है बाल साहित्य, इसका राइट अंसर हो जाएगा, मुख्या अंतर का आधार है, आप्शन A है स्जाक्षरता, आप्शन B है पाठ्थे समागरी, आप्शन C है भाषा परिवेश, आप्शन D है भाषा आकलन, इसका राइट आंसर हो जाएगा, आपका आपका भाशा शीखने और भाशा अरजित करने में, यूदकि भाषा जो इसको बच्चा acquire किसे करता है, वो अपने परीवेश से उसको acquire करता है, परीवेश से उसको कैसे acquire करेगा अब जो पंजाबी जिनके parents बोलते हैं तो उनके बच्चे पंजाबी भाषा को सीखेंगे उसी का वो use करते हैं वो ही उनकी mother tongue होगी जो हिंदी बोलते हैं उनकी mother tongue हिंदी होगी और जहाँ पर English बोली जाते हैं उनकी mother tongue English होगी तो ऐसे ही बच्चा अपने परिवेश से उसको सीखता है नेक्स कुश्चन है प्रात्मिक स्थर पर बच्चों की भाषा के आकलन में आप सरवधिक महत्तव किसे देंगे option A है portfolio, option B है लेकित परिक्षा, option C है जाकसूची, option D है प्रशनावली इसका right answer हो जाएगा आपका option A, portfolio क्योंकि जो प्रात्मिक स्थर पर है ये बच्चों के लिए एक document है जिसमें बच्चे का जो बच्चे से related होता है वो सब इसमें रखा जाता है record बच्चे का कि बच्चे का विहवार कैसा है, कैसे उसका माहोल है, कैसे वो बात करता है ये सब जो जो है उसको बच्चे का portfolio में रखा जाता है, next question है बच्चों को लिखना सिखाने में सबसे अधिक महतपून है, option A है व्यक्यातमक भाषा, option B है विचारों के भिवैक्ति, option C है सुन्दर लेखन, option D है वर्तने की शुदता, इसका right answer हो जाएगा आपका option B, विचारों की अभिवैक्ति next question है option B है प्रसीद लेकक, option C है प्रसीद रचनाई, option D है भाषा की विभिन रंगते, इसका right answer हो जाएगा आपका option D, भाषा की विभिन रंगते, इसको पाठ्यबुस्त के निर्मान में सरवाधिक महतपून माना जादा है कि आपकी इसी अधार पर पाठ्यबुस्त के बनाई ज जाने चाहिए, next question है, बहु भाषी कक्षा में मात्र भाषा के प्रियोग को, option A है अंदेखा कर दिया जाना चाहिए, option B है अस अभिकार किया जाना चाहिए, option C है स्विकार किया जाना चाहिए, option D है अधिक महतव नहीं दिया जाना चाहिए, इसका right answer क्या होगा आपका, option C इसका right answer हो जाएगा, कि स्विकार किया जाना चाहिए, क्योंकि जो आपकी भाषा है, भाषा में क्या होगा, आपका बहु भाषिक, बहु भाषिक का मेनिंग क्या है, जिसमें बहुत सारी भाषा हैं, बोली जाएं, और भारत तो आपका एक ऐसा देश है, ही है जिसमें अल टेटर तंग है बच्चे स्कूल में आकर उसी को यूज करेगा, connected उसको बाध्या नहीं कर सकता, अगर इंग्लिश बोलने हैं बच्चे तो आपको भी इंग्लिश ये बोलनी पड़ेगी, नेक्स्ट कोश्चन है, भाषा सीखने सिखाने में सरवाधिक महत पूर्ण है, अब जो भाषा है, सबसे ज़्यादा ही फैक्ट कौन करता है उसको सिखाने में, उप्शन A है संचार माध्यमों का प्रियोग, उप्शन B है आभिभागों का शाक्षर होना, उप्शन C है भाष सिक्षक का भाशाग्यान, Option D है भाशा का सम्रिद परिवेश तो यहां pretend आएगा सम्रिद परिवेश जैसा राइए अंसर होजाएगा आपका Option D है, भाशा का सम्रिद परिवेश क्योंकि जैसा बच्चों को environment मिलेगा वो उसी के according भाषा को सीखेंगे वो ही उनकी mother tongue बन जाती है जैसे उसके parents उसकी जो उसका environment है वो उसको use करता है भाषा को वैसी बच्चा भाषा को सीख सकता है और आपके चोमश्च की जी है उन्होंने बताया है कि बच्चों में भाषा सीखने की जनमजात ख्षमता होती है और जो आपने जो आपके क्रेशन जी है स्टीफन क्रेशन उन्होंने बताया है कि बच्चा second language को भी acquire कर सकता है कैसे acquire कर सकता है जैसे first language को बच्चा कैसे acquire करेगा जिस माहोल में रहेगा वो जो अपनी मम में पापा को बोलता हूँ अप उसको English language नहीं आती, अब English language को वो कैसे सिखेगा, अगर उसको through acquire सिखाया जाए, through acquire उसको अर्जन सी सिखाया जाए, ना कि अधियम से, learning से नहीं उसको, acquiring कैसे की जाए, उसकी अर्जन कि उसको सिखाया जाए, बच्चे को, जैसे उसने mother tongue सेखी है, ऐसे उसको second language सिखाया जाए, तो उसको बच्चे को जो language सिखानी है, उसको उसी माहूल में बच्चे को भेज देना चाहिए, जिससे वो उस भाषा को acquire कर लेता है, यह आपके स्टीफन क्रेशर जी बोलते हैं, next question है, प्रात्मिक सर पर हिंदी भाषा सिखाने के लिए सबसे अधिक जरूरी है, उप्शन A है कक्षा में लिखी ताकलन, उप्शन B है भाषा सिख्षक का भाषा ग्यान, उप्शन C है कक्षा में रंगीन पाठ्य बुस्त के, उप्शन D है कक्षा में प्रिंट सम्रित परिवेश, इसका right answer हो जाएगा आपका option D कक्षा में print स्मृत परिवेश next question है बच्चे बोलचाल की भाषा का अनुभव लेकर विधाले आ दे हैं इसका नहितारत यह है कि option A है बच्चों के भाषाई अनुभवों को कक्षा के बाहर रखा जाए option B है बच्चों को बोलचाल की भाषा नहीं सिखाए जाए option C है बच्चों की बोलचाल की भाषा को सुधारा जाए option D है बच्चों के भाषाई अनुभवों का उचित परियोग किया जाए इसमें क्या होगा आपका right answer option D बच्चों के भाषाई अनुभों का उचित परियोग किया जाई क्योंकि क्या पुछा है इसमें कि जो बोलचार के भाषा है उसका अनुभों लेकर जो बच्चे हैं वो विधाल ले आते हैं ये बात कह नहीं सकते कि बच्चे कोरी स्लेट हैं वो अपनी भाषा एक भाषा लेकर वो स्कूल में आते हैं। इसलिए उनकी जो भाषा है उसकी अनुभवों का उच्छी परियोग किया जाना चाहिए। नेक्स्ट कोश्चन है। भाषा सीखने सिखाने में आप किसे सबस्यादिक महतरपुन मानते हैं। कि बच्चा इंट्रेक्षन से सीखेगा। कोशन हैं अहीं हिंदी भाशा सिक्षक का यह prioritize होना चाहें कि सांद भाल साहित्य पढ़नी कि भरपूर अफसर दे अफसे सी है बच्चों की मात्र भाशा किसता पर हिंदी भाशा को ही कक्षम इस्थान दे option D है बच्चों द्वारा मानक शब्दों का ही प्रियोग करने के लिए आफसर दे इसका right answer हो जाएगा आपका option B कि बच्चों की भाशा संबंदी सहच रचना शक्ति को बढ़ने का आफसर दे क्योंकि अगर वो बच्चे को कहेगा कि भाशा की हिंदी भाशा का ही प्रियोग करना है तो यह आपकी एकल भाशा में आएगा यह आपकी बहु भाशा में नहीं आएगा और जबकि NCF ने आपका क्या कहा है कि बहु भाशिकता को प्रधानता दी गई है कक्षा फिफ्ट के बच्चों के भाशा आकलन के संदरब में आप किस सवाल को सबसे कमजोर मानते हैं औप्शन A है इदगाह कहानी में हामिद ने मेले से क्या खरीदा औप्शन B है केशव सबसे क्या कहता होगा कल्पना करके सब्दों में लिखिए औप्शन C है यदि ईला तुम्हारे स्कूल में आये तो उसे किन-किन कामों में परिशानी होगी औप्शन D है अपने दोस्तों से पूछ कर पता करो कि कौन किस बात से घबराता है तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें कि जो सबसे कमजोर सवाल है यहाँ पर बात की गई है आपके कमजोर सवाल की यहाँ पर इन्हों ने सही नहीं पुछा कि कौन सा सही होगा यहाँ पर बात की है कमजोर सवाल की कि सबसे कमजोर आप किसको मानते है इसमें से तो सबसे कमजोर किसको मानते हैं इसमें ये मानेगे कि हामिद ने मेले में से क्या खरीदा बच्चे को पीच में से टॉपिक में से उठा के पूछ लेना ये उसका कमजोर मानेगे सबसे कम महतपुन मानना जाएगा इसको नेक्स्ट Commissioner है बहाशा का अतीम हैं प्रकारिया है उप्शन A है लेखन उप्शन B है सुनना उप्शन C है अक्षरग्यान उप्शन D है समपर्शेशन तो इसका रight answer हो जाएगा उप्शन D समपरेख्शन ये आपका राइट answer हो जाएगा सुनने और लिखने की कुशलता का आकलन करने का सबसे अच्छा तरीका है Option A है सुनी गई कहानी को सबतेश लिखना Option B है कवीता सुनना और शबतेश लिखना Option C है कवीता सुनकर प्रशनों के उत्तर लिखना Option D है सुनी गई कहानी को अपने शब्दों में लिखना इसमें पूछा है कि आगलन का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है तो अच्छा तरीका कॉन्स होगा सबसे option D कि सुनी गई कहानी को अपने शब्दों में लिखना क्योंकि जब बच्चे कई बार क्या होता है कि बच्चों को चितर दिखाये जाते हैं कि यह आपका यह शीर है यह आपका जो एसमी जू है यह आपका नेट लगा हो है जाल लगा हो है जो जू है आपका वो उसको शेर की जाल को काट रहा है तो बच्चों का ऐसे चीतर दिखा कर भी उससे कह सकते हैं कि आप अपने शब्दों में स्टोरी को लिखिए तो बच्चे उसको उसमें जादा इंटरस्ट लेंगे और उसको जादा अच्छे से लिखेंगे और उसमें चीटिंग भी नहीं होगी बच्चों की चीटिंग क्यों नहीं होगी क्योंकि सब अपने अपने इंटरस्टे से उसको अलग-अलग लिखेंगे सारथक पढ़ते समय सारथक एक बच्चा है वह पढ़ते समय कभी वाक्यों शब्दों की पुन्रा वृति करता है पुन्रा वृति क्या करना उसको रैक्निंग कर उसको दोबारा से पढ़ना यह भाशाई वहवारदर शाहता है कि option a उसे लंबे शब्दों को पढ़ने में कट सकता है option D है वह समझ के साथ पढ़ने की कोशिस करता है इसका right answer हो जाएगा option D कि वह समझ के साथ पढ़ने की कोशिस करता है क्योंकि बच्चा क्या कर रहा है शब्दों की पुन्रवरिति कर रहा है वो उसे एक अर्थ निकाल रहा है उसका इसलिए वहाँ उसको समझ के साथ पढ़ता है पस्ट में इसने क्या लिखा कि लंबे शब्दों को पढ़ने में उसको कटनाई होती है ऐसा कुछ नहीं है फिर वहाँ पढ़ने में अधिक समय लेता है नहीं और आटक आटक कर ही पढ़ सकता है ये भी गलत है तो बच्चा क्या कर रहा है उसको समझने के लिए उसका एक अर्थ निकालने के लिए किसी भाशा में आकलन का उदेश्यन नहीं है बच्चों की भाशा का तुरूटियों की ही पहचान करना Option B है बच्चों की भाशा प्रगरती को अभिभाव को और अन्य शिक्षकों को बताना Option C है भाशा सीखने के संदर्भ में प्रतेक बच्चे की विशेस आपशक्ता की पहचान करना Option D है भाशा सीखने सिखाने की प्रक्रिया को उन्नत बनाना इसका राइट अंसर हो जाएगा आपका Option B की बच्चों की भाशा प्रगरती को अभिभाव को और अन्य शिक्षकों को बताना ये क्या है अकलन का उदेशा नहीं है Next Question है आपके विचार में प्रात्मिक स्तर पर उत्क्रिस्ट लेखन कारिया का उधारन है Option A है किसी आँखों देखी गटना का लिखित बनन करना Option B है चुटियां कैसी मनाई इस विचा पर अनुशेद लिखना Option C है मेरे सपनों का भारत विचा पर अनुशेद लिखना Option D है पाठ्या पूस्तक से उत्तर कठिन शब्दों का शुथ लेखन इसका right answer हो जाएगा आपका कि प्रात्मिक सतर पर उत्कृष्ट लेखन के लिए की option A कि किसी आँखों देखी गटना का लिखित बनन करना क्योंकि जो प्रात्मिक सतर के जो आपके primary level के बच्चे हैं वो चीजों को देखकर ही उनको analyze करते हैं और सीखकर ही वो क्या करते हैं उसका आर्थ निकालते हैं तो इसलिए बच्चे क्या करेंगे उसको किसी जो उन्होंने घटना जो देखी है उसको ही वो क्या करेंगे analyze करेंगे उसके बारे में वो लिखेंगे Next question है भाषा सीखने के संदरब में कोन सा कथन सही है? बच्चे विभिन संचार माध्यमों से ही भाषा सीखते हैं और बच्चों में भाषा अरजित करने की जनम जात क्शमता नहीं होती option D है बच्चे विधाले आकर ही भाषा सीखते हैं तो इसका right answer क्या हो जाएगा आपका option B कि बच्चों में भाषा अरजित करने की जनमजात क्षमता होती है और आपने ये भी इसको ध्यान रखना है कि ये बात आपकी किस ने कही ये बात आपकी कही है नौम चोमस्की ने जो आपके नौम चोमस्की जी है उन्होंने इस बात को कहा है कि बच्चों में जनमजात क्षमता होती है भाषा को अरजित करने की next question है डिस्ग्राफिया से परभावित बच्चों को मुख्या रूप से किस में कटनाई होती है option A है लिखने में option B है सुनने में option C है बोलने में option D है पढ़ने में तो आपके इसका right answer हो जाएगा option A लिखने में यह आपके disabilities है बच्चों की जो विकार है एक तो इसमें आपका जो डिस्ग्राफिया है वो ग्राफ पर आपका लिखने का काम करते है यह आपका पढ़ने का क्या हो जाएगा dyslexia आपका पढ़ने से related हो जाएगा इसमें dyslexia पढ़ने से related हो गए आपका और गणित से related क्या हो गए आपका dyscalculia क्योंकि आपका dyscalculia यह आपका गणित से related है क्योंकि गणित में आप क्या यूज करते हो यह लिखने से related dysgraphia और आपका क्या हो गया पढ़ने से related dyslexia यह हो गया आपका next question है आपका प्रात्मिक सर की हिंदी भाषा की पाठ्था पुस्तकों में आप किसे सरवधिक महतपुन मानते हैं option A है हिंदी भाषा को विभिन रूप में देने वाली रचनाएं option B है बहुत परसिद लेखकों की परसिद रचनाएं option C है नैतिक मुल्यों वाली कहानी कविताएं option D है बहुत आयत में दिये गए अभ्यास कारी है इसका right answer हो जाएगा आपका option A हिंदी भाषा को विभिन रू option A है भाषा शीखने की प्रक्रिया को बाधित करती है option B है संसाधन के रूप में कारिय करती है option C है सिख्षक के लिए बहुत जटिल चुनोती है option D है आकलन की प्रक्रिया को बाधित करती है इसका right answer हो जाएगा आपका option B संसाधन के रूप में कारिय कर सकती है क्योंकि जो बहु भाशिक कक्षा होगी बहु भाशिक जिसमें विभिन भाशाएं बोली जाती है तो भाशा सीखने की प्रक्रिय को बाधित करेंगी तो बाधित तो वो नहीं करेंगी इसमें तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा उप्शन C है भाशा का लिखित आकलन उप्शन D है भाशा का उपलब्द परिवेश इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको उप्शन D कि भाशा का उपलब्द परिवेश जैसा होगा वैसे ही वो उसमें अब सीखने में और अरजित करने में उसका मुख्याधार होगा क्योंकि बच्चे स्कूल में जाते हैं तो वहाँ पर वो एक स्टैंडर्ड लैंक्वेज को सीखते हैं और बच्चे जब घर पर होते हैं वो अपनी मदर टंग को यूज करते हैं तो मदर टंग को अब जो आपका जरूर बताना वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा थेंक्यू